नमस्कार, आज मैं प्रस्तोतू आपके सामने, पार चार सावले सपनों की याग के प्रशन उत्तर के साथ साउले सपनों की याग ये पाठ हमने पिसली वीडियो में पढ़ा समझा और आशा करती हूँ आप लोगों को समझा गया होगा आपने घर में भी इसको विवाइज किया होगा तो आज मैं पढ़ाओंगी इसके प्रश्न उत्तर सभी बच्चे ध्यान देंगे पहला प्रश्न है किस गटना ने सालिम अली के जीवन की दिशा को बदल दिया और उन्हें पक्षी प्रेमी बना दिया वे कौन सी गटना थी बच्चो जिसकी वज़े से साली मली पक्षी प्रेमी बने है ठीक है ये है क्वेशन और इसका उक्तर है एक बार बच्पन में साली मली की एर गन से एक गौरईया घायल होकर गिर पड़ी इस गटना ने साली मली के जीवन की दिशा को बदल दिया वे गौरईया की देखवाल सुरक्षा और खोज बीन में जुट गये उसके बाद उनकी रुची पूरे पक्षी शंसार की और मुड़ गई वे पक्षी प्रेमी बन गये क्या हुआ था कैसे बने वो पक्षी प्रेमी बजपन में उन्होंने अपनी एर गटन से गलती से किसी गौरईया को गहल कर दिया था ठीक है तो उसके गहल होने से उन्हें बहुत दुख हुआ वो उसे ढूंड़ा उन्होंने और उसकी देखवाल की उसकी सुरक्षा की और उसके पास से दिरे दिरे उनकी रुची कि जाओं कि जिसे उनकी आखें नम हो गई तो सालीम अली ने पूरप्रदार मंत्री चोधरी चरण सिंग के सामने केरल की साइलेंट वैली संबंदी खत्रों की बात उठाई होगी यह उठाई थी जिससे सुनकर उनकी आखें नम हो गए ती इस नम पर तीने लॉरेंस की पत में धेर सारी बाते जानती है इसका उत्तर है लॉरेंस की पत्नी फ्रीडा जानती थी कि लॉरेंस को गौरईया से बहुत प्रेम था वे अपना काफी समय गौरईया के साथ बिताते थे गौरईया भी उनके साथ अंतरंग साथी जैसा ब्योहार करती थी उनके इसी पक्षी प् के लिए उन्होंने यह वाक्य कहा हूं कि प्रस्ट नंबर चार है आशे स्पस्ट कीजिए कुछ पंक्तियां है और इन पंक्तियों का आशे स्पस्ट करना है कि वह लॉरेंस की तरह नैसरगी जिन्दगी का परतिरूप बन गए थे इसकार्म अर्थ है कि अंग्रेजी के कवी डी एच लॉरेंस प्रकृति के प्रकृति प्रेमी थे वे उनका जीवन प्रकृति में हो चुका था और उनी की बाति सालिम अली भी स्वयम को प्रकृति के लिए समर्पित कर चुके थे यहां तक कि वे स्वयम प्रकृति के समान सहज, सरल, बोले और निश्चल हो चुके थे यहां नैसरकिक जिंदगी के प्रतिरूप के दो अर्थ है एक है प्रकृति में को जाना यानि की प्रकृति में हो जाना दूसरा है प्रकृति के समान सहज, यानि सरल हो जाना सब के लिए समान हो जाना तो ये था पहली पंक्ति का आशर दूसरी पंक्ति है कोई अपने जिस्म की हरारत और दिल की दड़कन दे कर भी उसे लोटाना चाहे तो वे पक्षी अपने सपनों के गीत दुबारा कैसे गा सकेगा तो इसका आशर है कि लेखा कहना चाहता है कि साली मली की मिर्द्व के बाद वैसा पक्षी प्रेमी और कोई नहीं हो सकता साली मली पक्षी रूपी मौत की गोद में सो चुका है और अगर कोई अपने दिल की दड़कन उसके दिल में भर दे और अपने सरीर की हलचर उसके सरीर में डाल भी दे तो भी वे पक्षी फिर से वैसा नहीं हो सकेगा क्योंकि उसके सपने अपने ही सरीर और अपनी ही धड़कन से उपजिते वे मालिक थे किसी और की धड़कन और हल्चन साली मली के सपनों को पुने जीवित नहीं कर सकती आसे यह है कि उनके जैसा पक्षी प्रेमी प्रियास पुर्वग उत्पन नहीं किया जा सकता आप प्रेशन नंबर गव है उसी का है आसे इस परष्टी एक और पंक्ति है साली मली प्रकृति की दुनिया में एक टापू बनने की बजाय अथा सागर बनकर उबरे ते यह आसे इस परष्ट करने में भी यह पंक्ति आ सकती है और इससे एक इंपोर्टेंट प्रेशन भी ब बनता है इसमें अथा टापू बनकर उबरें यह कैसे तो इसका उत्तर है कि साली मली प्रकृति के खुले संसार में खोच करने के लिए निकले ठीक है उन्होंने स्वयम को किसी सीमा में कैद नहीं किया वे एक टापू की तरह किसी अस्तान विशेश या पस्व पक्षी विशे से नहीं बंद गए उन्होंने अथा सागर की तरह प्रकृति में जो जो अनुभों आये उन्हें संजोया और उनका कारेशेत्र बहुत विशाद है यानि वह कहीं पर बंद कर नहीं रह सकते थे प्रेश नंबर पांच है कि इस पार्ट के आदार पर लेखक की भाषा शयली की चार विशेश्ताइं बताईए लेखक की भाषा कैसी दों कि सामले सपनों की याद नामक पाठ की भासा सेली संबंधी विशेश्थाई निम लिखी थे हैं आप इसतरे से उत्तर लिखेंगे इसमें आप पहला लिखेंगे मिस्डित सब्दा का प्रियोग औहां से सब्दों को लिए जैसे उर्दु राशा से ओर यह से वत्तों को लिया यहनि ने उर्दु सब्डों का सबसे ज़्यादाः प्योंग किया है जैसे जिन्दगी परिंदा खुबْसूरत खुजूम खामोश संस्किर्ट के सब्द भी है जिसे संभव अंतहीन पक्षी वर्स ठीक है तो इस प्रकार उन्होंने संस्किर्ट उर्दु का इस तरह प्रियोग किया है कि वे सगी बहने लगती है अगला है जटिल वाक्यों का प्रियोग हुआ है जाविर हुसेन की रचना वंगी मौर जटिल है वे सरा सीधे वाक्यों का प्रियोग नहीं करते है कलात मक्ता उनके हर वाकिय में है और प्रस्न नमबर 6 है इसमें इस पार्ट में लेकर ने सालीम अली के व्रक्टित तोका जो चितर कीजा है उसे अपने सब्दों में लिखिए थीक है और सालीम अली हर समय क्या लिये रहते थे और क्यों यह दोनों इंपोर्टेंट प्रस ने सीवेसी के पिछले एक्जाम में आये हुए हैं तो आपको इन्हें अच्छे से समझना है उत्तर है सालीम अली अनन्य प्रकर्ति प्रेमी थे उन्होंने पक्षों के विसेश प्रेम था उन्हें पक्षों से बहुत प्रेम था लेकर ने सब्दों में उन जैसा वर्ड वाचर सायर कोई हुआ है उन जैसा वर्ड वाचर सायद कोई हुआ है। वे हमेशा आखों या गले में दुर्बिन लटकाय रहते थे उन्हें दूर आकास में उड़ते पक्षियों की खोज करने का तथा उनकी सुरक्षा के उपाय खोजने का असीम चाओ था। वे स्वभाव से तो परम घुमकर और यायावार थे। लंबी आत्राओं ने उनके सरीर को कमजोर कर दिया थे। ब्योहार में वे इतने सरल सीधे और बोले इंसान थे कि जटिल आदमी हैरानी में पढ़ जाते थे कि क्या यही आदमी परसिद्ध पक्षी प्रेमी सारी मली वे किसी भी बाहरी चकाचौन और विशिष्टता से दूर थे। यह था प्रस नमबर 6 का उत्तर। प्रस नमबर 7 है। सावले सपनों की याद सीर्षक की साथकता पर टिपणी कीजी। इस पाठ का नाम सावले सपनों की याद क्यों रखा। सावले सपनों की याद एक रहस्यात्मक सीर्षक है। इसे पढ़कर पाठक जिग्यासा से आतुर हो जाता है। कि कैसे सपने, किसके सपने, कौन से सपने, ये सपने सावले क्यों है, कौन इन सपनों को याद में आतुर है। आदी इस तरह के प्रेशन उड़ते हैं। और सालीम अली जीवन बर सुनहरे पक्षियों की दुनिया में खोई रहे, वे उनकी सुरक्षा और कोच के सपनों में खोई रहे ये सपने हर किसी को नहीं आते हर कोई पक्षी प्रेम में इतना नहीं डूर सकता इसलिए आज जब साली मली नहीं रहे तो लेखा को उन सावले सपनों की याद आती है जो साली मली की आखों में बसते थे तो यह सीवसक सार्तक तो है किन्तु गहरा रहस्यात्मक भी है चंदन की तरह गिस गिस कर इसके अर्थ तदा परवाव तक पहुँचा जा सकता है याने कि इसको समझने के लिए बहुत गहन अध्यान की आवशक्ता है तो बच्चों यह तो थे आपकी सीरियसी बुक के प्रश्णुतर और कुछ रजना और अभिव्यक्ति वाले प्रश्ण है यहाँ पर कुछ मेत्वपून और प्रश्ण है यह आपको स्वयम से भी करने है इन प्रश्णों को आप स्वयम करेंगे रचना और अभिव्यक्ति वाली बागी प्रश्णों तर मैंने जो अभी आपको बता है यह आपको अपनी नौट बुक में लिखने है फिर एक नई पार्ट के साथ अगली वीडियो में आपके सम्मुक प्रस्तत होंगी तब तक के लि गे देला आपको की आपके लिएश्णों को आपके साथ पता है आपके साथ आपका।